दोस्तों नमस्कार। Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, छत्तीसगढ़ राज्य में जो एक बहुत ही बहुप्रतीक्षित रेलवे लाइन रही है, आप सभी को ही जानते होंगे, Pendra road Gevra road rail line इसे कहा जाता है। और ये बहुत ही दिनों से बहुप्रतीक्षित रही है। बहुत दिनों से छत्तीसगढ़ वासियों का ये आस रहा है कि इस रेल लाइन को जल्द से जल्द पूरा किया जाए। दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे है पेंड्रा रोड और यहाँ पे है गेवरा रोड। मैं आपको दिखाता हूँ जूम करके। कोरबा के पास आप यहाँ पे अगर जूम करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जो गेवरा रोड है स्टेशन, वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो पेंड्रा रोड गेवरा रोड जो रेल लाइन है, ये पेंड्रा रोड से निकलकर गेवरा रोड को जाएगी। इसके कुछ नए रेलवे स्टेशन भी बने हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। धनगवा है जैसे, और अभी अपडेटेड नहीं है इस रेलवे मैप पे। तो आइए पहले लेटेस्ट अपडेट तो हम इसका देखेंगे ही, पहले हम इसका ये देख लेते हैं कि इस रेल लाइन का इम्पोर्टेंस क्या है। दोस्तों, पेंड्रा रोड गेवरा रोड जो नई रेल लाइन है, ये कोरबा के पास है और कोरबा एक बहुत ही समृद्ध शहर है। कोरबा से ट्रेनें जाती भी हैं नई दिल्ली की तरफ, उत्तर भारत की ओर। तो अभी ट्रेनें चंपा होते हुए, बिलासपुर होते हुए फिर जाती है, समय ज़्यादा लगता है। अगर यह पेंड्रा रोड गेवरा रोड नई रेल लाइन बन जाती है तो कोरबा से ट्रेनें डायरेक्ट ही गेवरा रोड पेंड्रा रोड होते हुए अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, कटनी होते हुए जा सकती है उत्तर भारत की ओर। दोस्तों, एक तो ये इम्पोर्टेंस हो गया। दूसरा इम्पोर्टेंस ये हो गया कि कोरबा की रेल कनेक्टिविटी बढ़ेगी। कैसे बढ़ेगी वो भी मैं आपको बताता हूँ। कोरबा पेंड्रा रोड होते हुए, अनूपपुर होते हुए, अंबिकापुर होते हुए पूरब की दिशा में भी कोलकाता वगैरह से कनेक्ट हो सकता है। दूसरा जो ये रेल सेक्शन है ये बन जाता है यदि, तो इस पूरे क्षेत्र का जो आप देख रहे हैं, जैसा कि आप लोग सभी को जानते हैं, छत्तीसगढ़ एक नक्सल पीड़ित राज्य है। छत्तीसगढ़, झारखंड ये सब गरीब राज्य के कैटेगरी में आते हैं। आदिवासी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है।
जंगलों वाला राज्य है, कोई डेवलपमेंट नहीं है यहाँ पे। तो अगर इस रेल लाइन के बन जाने से कुछ उद्योग, व्यापार, रोज़गार में तेज़ी आती है, थोड़ा डेवलपमेंट होता है, तो बहुत ही एक अच्छी बात मानी जाएगी। रेल विकास और के साथ साथ राज्य का भी विकास होगा। तो दोस्तों आइए अब हम लोग जो अपडेट है वो देख लेते हैं, क्या अपडेट है। दोस्तों यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे दैनिक भास्कर की ये रिपोर्ट है, एक दिन पहले की ही ये रिपोर्ट है। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ लिखा हुआ है Pendra road Gevra road rail line निर्माण का काम ग्रामीणों ने रोका, धनगवा बरपारा के सैकड़ों लोगों धरने पर बैठे, पुल बनाने की मांग। दोस्तों देख लेते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे क्या जो है चल रहा है, यहाँ पे किया जा रहा है विरोध। देखते हैं क्या अपडेट है। दोस्तों अपडेट में यहाँ पे हम देखते हैं कि गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले में Pendra road Gevra road rail line निर्माण का काम चल रहा है, जिसे धनगवा बरपारा के सैकड़ों ग्रामीणों ने रोक दिया। ग्रामीण विस्तार सड़क को बंद किए जाने से नाराज होकर धरने पर बैठे और रेल लाइन निर्माण कार्य को रोक दिया। दोस्तों इसका जो पूरा अपडेट है ये ऐप में है, तो मैं आपको विस्तार से आगे बताता हूँ। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं विस्तारित रूप से लिखा है, ग्राम पंचायत धनगवा बरपारा के ग्रामीण पुल की मांग को लेकर धरने पर बैठे और शासन प्रशासन के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इससे रेल लाइन का निर्माण कार्य प्रभावित हुआ है। निर्माण कार्य कंपनी के लोगों ने ग्रामीण को समझाने की कोशिश की, लेकिन लोग अपनी मांग पर अड़े रहे। ग्रामीणों का कहना है कि निस्तार के लिए जब तक पुल नहीं दिया जाता है तब तक यह आंदोलन जारी रहेगा। दोस्तों यहाँ पे आप कार्यालय ग्राम पंचायत भवन धनगवा के पिक देख सकते हैं। इसके बाद जो अपडेट लिखा है वो मैं आपको बता दूँ। दोस्तों यहाँ लिखा है कि लोगों ने कहा कि अगर रेलवे प्रशासन हमारी मांगों को पूरा नहीं करती है तो हम लोग यहाँ से नहीं उठेंगे। उन्होंने कहा कि आसपास के दर्जनों गांवों के स्कूली बच्चे, किसान और आम लोगों के आने जाने की यह सड़क है। अगर इसे बंद कर दिया जाएगा तो लोगों को बहुत परेशानियों का सामना करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं सरदार जी लीड करते हुए बढ़िया तरीके से एकदम। और आगे यहाँ पे ये भी लिखा है कि वहीं दो साल पहले भी यहाँ के लोगों ने धरना प्रदर्शन किया था तो रेलवे द्वारा निस्तार के लिए पुल बनाने का आश्वासन दिया गया था, जो अब तक पूरा नहीं किया गया। इसके आगे दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं, अब इस जगह पर पुल बनाने के बजाय इसे पाट कर रेलवे लाइन निर्माण का काम किया जा रहा है। इससे ग्रामीणों की नाराज़गी बढ़ गई है। लोगों ने काम प्रभावित कर दिया है। वहीं ग्रामीणों की मांग को समर्थन देने स्थानीय जनप्रतिनिधि भी पहुँचे। तो दोस्तों यही थी पूरी अपडेट इस आर्टिकल से। यदि यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। गेवरा रोड, पेमरा रोड से जो लोग हों या फिर जो लोग इस वीडियो को देखने के उत्सुक हों, उनके साथ आप इस वीडियो को साझा कर सकते हैं। आपने अपना बहुमूल्य समय दिया, इसके लिए आपका हार्दिक शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।